हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? लव फॉर gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो अब ये मई का महीना स्टार्ट हो गया है और इसमें मैं अपने गार्डन में कुछ ऐसे ज़रूरी काम करने वाली हूँ जिससे हमारे gardening में हमें हेल्प मिलेगी और हमारे plants को भी इससे फ़ायदा होगा। तो वो क्या ज़रूरी काम है, ऐसे पाँच ज़रूरी काम हैं जिनके बारे में मैं आज आपसे बात करने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो क्या होता है कि महीने में एक से दो बार हमें अपने प्लांट की अच्छे से गुड़ाई करनी चाहिए। तो कोई भी फर्टिलाइज़र देने से पहले, चाहे वो लिक्विड हो और चाहे हम उसको सॉइल में ऐसे ही दे रहे हों, हमें अपने प्लांट की अच्छे से गुड़ाई ज़रूर करनी चाहिए। तो मैं अपने सभी plants की गुड़ाई कर ले रही हूँ। उसके बाद दूसरा काम हमें क्या करना है कि जितने भी हमारे plants में एक्स्ट्रा लीव्स हैं या जो जल गई हैं, बर्न हो रही हैं या फिर जो डेड हो चुकी हैं, इस तरह की ब्रांचेस भी बहुत सारी होती हैं जो टूट जाती हैं, तो हम डेली डेली उनको नहीं हटा पाते हैं। तो महीने में एक बार आप इस तरीके का काम कर सकते हैं। तो सबसे पहले गुड़ाई करनी है। दूसरे नंबर पे सारे plants में जितनी भी डेड लीव्स हैं, ब्रांचेस हैं, उन्हें रिमूव कर देना है। फिर तीसरा और बहुत इंपॉर्टेंट काम जो है, इसको करना ही करना है, वो क्या है कि हमें अपने जो प्लांट की जो स्पेस है, जो जगह जहाँ हम उसको रखते हैं, वहाँ से थोड़ा सा मूव कर देना है। मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि प्लांट को उठा के कहीं और रख दीजिए, आप उसी जगह रखिए, बस थोड़ा सा हिला के थोड़ा आगे या थोड़ा सा पीछे कर दीजिए। उससे क्या फ़ायदा होगा अभी मैं आपको प्रूफ दिखाती हूँ। अभी तो मैं खाली आपको बता रही हूँ इस तरीके से, पर आप वीडियो में देखिएगा कि मैं क्यों बोल रही हूँ कि इससे करने से, जैसे अपने प्लांट को यहाँ से वहाँ मूव कराने से हमें क्या फ़ायदा होगा। और उसके बाद क्या होता है कि ये देखिए, ये मेरा मोगरा का प्लांट है और इस पर भी काफ़ी अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। तो अगर आपने मेरा मोगरा के प्लांट वाला वीडियो देखा होगा तो मैंने उसमें भी आपको ये बात बताई थी कि मोगरा का जो प्लांट होता है, आप उसको बहुत दिनों तक, अगर आप उसे पॉट में लगा रहे हैं तो, अगर वो ज़मीन में लगा है तो तो फिर हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है और उसको ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन अगर हमने उसे पॉट में लगा रखा है तो हम उसे पंद्रह से बीस दिन में एक बार थोड़ा सा स्पेस उसका चेंज कर दें, हिला डुला दें। तो इससे क्या होता है कि एक तो जो नीचे ज़मीन, हम हम जैसे अपनी ज़मीन पे अपना पॉट रखते हैं तो वो गर्म हो जाता है, हीट देने लगता है। और फिर क्या होता है, वो हीट धीरे धीरे हमारे गमले में पहुंचती है, हमारे सॉइल तक पहुंचती है और फिर हमारे रूट्स भी गर्म होने लगते हैं। तो हम ज़रा सा थोड़ा सा स्पेस अगर चेंज कर देंगे अपने पॉट का, तो उससे क्या होगा कि एक तो हमारे प्लांट को फिर से नया स्पेस मिल जाएगा और वो जो गर्माहट, जो तपन उसे मिल रही थी, उससे भी उसे राहत मिलेगी।
प्लस क्या होता है कि जब हम थोड़ा सा मूव करते हैं ना तो जैसे अब हमने अपने पॉट को एक दिशा में रखा है तो उसको जो सनलाइट मिल रही है वो सिर्फ उसी दिशा में मिल रही है डायरेक्ट। तो अगर हम उसे घुमा देते हैं तो फिर दूसरी साइड पे भी डायरेक्ट सनलाइट मिलती है। तो इससे क्या होता है कि प्लांट की जो चारों तरफ की ग्रोथ होती है वो बहुत अच्छे से होती है। तो प्लांट को हमेशा एक ही जगह पे, अगर वो पॉट में है तो एक ही जगह पे मत टिकाए रखिए, उसको महीने में एक बार थोड़ा सा घुमा दिया करिए। ये देखिए मेरा ये जो प्लांट आप देख रहे हैं ये गंधराज का प्लांट है और इतनी प्यारी फ्लावरिंग हो रही थी उसमें। मैं कुछ दिनों के लिए बाहर चली गई और इसमें कुछ इंसेक्ट का अटैक हो गया है। तो अब मैंने इसकी सारी ब्रांचेस काट दी हैं और अब मैं इस पर फंगीसाइड का स्प्रे करूँगी। उसके बाद फिर मैं देखती हूँ कि इसकी कैसी ग्रोथ होती है। इसका थोड़ा सा मुझे लग के ट्रीटमेंट करना पड़ेगा और ये बहुत बूशी हो गया था, लेकिन इसमें फंगस का अटैक हो गया है तो इस वजह से अब मुझे इसे काटना पड़ रहा है। अपने प्लांट को आप प्रून करने से बिल्कुल भी मत डरिए और ख़ासकर जब उसका सीज़न चल रहा हो तो, क्योंकि अगर आप जितना उसको प्रून करोगे ना उतना ये अच्छी से तेज़ी से ये अपनी फिर से ग्रोथ वापस ले आएगा। तो इसीलिए कभी भी कटिंग करने से डरिए नहीं, बेझिझक करिए जब उसका सीज़न हो तब। चलिए मैं अब आपको प्रूफ दिखाती हूँ कि मैंने पॉट को आपको क्यों कहा था कि थोड़ा सा मूव कराते रहिए महीने में एक बार। ये देखिए ये मेरा गुड़हल का प्लांट है और इस गमले के नीचे इतनी ज़्यादा चींटियाँ हो गई थी और मुझे पता भी नहीं था कि ये कैसे अचानक इतनी सारी आ गई। तो मैं थोड़ा नज़दीक से दिखाती हूँ ताकि आपको क्लियरली दिख सके। और अगर मैं इसको नहीं देखती ना तो फिर क्या होता कि ये धीरे धीरे सॉइल में अपना घर भी बना सकती थी और फिर मेरे प्लांट की ग्रोथ रुक जाती और सारा प्लांट ख़त्म हो जाता। ये देखिए आप कितनी सारी चींटियाँ हैं इसमें। तो इसलिए समय समय पे अपने प्लांट को थोड़ा बहुत मूव कराते रहिए। इससे प्लांट में अगर कोई कीड़े मकोड़े या चींटियाँ लग जाती हैं तो वो भी हट जाएंगी। क्या होता है ना कि गर्मी का महीना है, चींटियों को भी तो ठंडक चाहिए ना, तो वो क्या करती हैं इस तरीके से जहाँ भी उनको गीलापन या ठंडापन महसूस होता है बस वो वहीं पे किनारे किनारे अपना घर बनाना स्टार्ट कर देती हैं। तो इसलिए इन इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिए और महीने में एक बार, हमेशा नहीं कह रही हूँ मैं, पर महीने में एक बार प्लांट को थोड़ा सा आ, मतलब पॉट को थोड़ा सा आगे पीछे कर दीजिए ताकि अगर ऐसा कुछ हो तो वो ठीक हो जाए। तो ये सब साफ़ सफाई करते करते मेरा जो गार्डन है वो थोड़ा मैसी हो गया है, आप देख ही सकते हैं सारे गमले यहाँ वहाँ फैले हुए हैं। और मेहनत तो लगती है ये सब करने में, लेकिन एक ही बार करना है महीने में, और फिर जब हमें gardening का शौक़ है तो फिर इतना तो हमें करना ही पड़ेगा। और मैं बहुत खुशी खुशी करती हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ है। जैसे जैसे ये प्लांट ग्रो करते हैं मैं इनको देखती हूँ तो मुझे बहुत ही अच्छा महसूस होता है।
इनमें कुछ ऐसे प्लांट हैं जिनको मैंने रिपोर्ट किया है अभी कुछ दिन पहले, कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो काफ़ी दिनों से ऐसे ही पड़े हैं और उनको भी खाद की ज़रूरत है। और कुछ इस तरीके के प्लांट्स हैं जो परमानेंट हैं, जो काफ़ी दिनों से मेरे पास हैं। और आप देखिए ये जो प्लांट है स्नेक प्लांट, इसको आप लोगों के साथ ही मैंने, आप लोग के सामने ही मैंने इसे रिपोर्ट किया था और मैंने वीडियो भी शेयर की थी। तो एक छोटे से बच्चे से ये प्लांट मेरा गिर गया था तो इसकी सारी लीव्स मुड़ गई थी तो मैंने काट दिया। हालांकि ग्रोथ इसमें स्टार्ट हो चुकी है। और ये देखिए ये प्लांट की भी मेरी बहुत अच्छी सी ग्रोथ हो रही है और इसमें तो दो छोटे छोटे से बेबी प्लांट भी प्रोड्यूस किए हैं। तो धीरे धीरे ये बड़ा होगा। इस प्लांट को जब मैंने ख़रीदा था तो पाँच छः साल पहले लिया था और उसके बाद से लेके अभी तक मुझे दूसरे प्लांट की ज़रूरत नहीं पड़ा, क्योंकि ये खुद ही बेबी प्लांट्स देता रहता है ना, तो वो धीरे धीरे से मेरे प्लांट्स और नए नए निकलते रहते हैं। तो देखिए प्लांट्स की सबकी गुड़ाई मैंने कर ली है, मूवमेंट थोड़ी बहुत आगे पीछे प्लांट की कर दी है और उनको थोड़ा सा घुमा दिया है ताकि मेरे जो प्लांट को डायरेक्ट जो सनलाइट मिलती है वो दूसरी तरफ से भी मिले। उसके बाद अब हमें चौथा क्या काम करना है, अब हमें अपने प्लांट को फर्टिलाइज़र देना है। तो फर्टिलाइज़र तो मैं यहाँ पे तीन तरीके के देती हूँ, तो एक साथ में सारे फर्टिलाइज़र नहीं दूंगी। एक फर्टिलाइज़र जो मैं आज देने वाली हूँ वो सीवीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र है, तो वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगी और प्लस मैं और क्या-क्या देने वाली हूँ आगे महीने में तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ ताकि आप लोग भी चाहें तो दे सकते हैं। तो ये सीवीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र है और ये मेरे बकेट में मैंने दस लीटर पानी लिया है और दस लीटर पानी में मैंने तीन ढक्कन भर के सीवीड लिक्विड फर्टिलाइज़र को डाला है। तो ये बॉटल जो है इसमें मेंशन है, मैंने उसी के हिसाब से ही इसमें डाल दिया है और इस अब मैं इसे अपने प्लांट में दे दूँगी। तो मैं क्या करती हूँ, जैसे दस दस दिन पे मैं अपने प्लांट को फर्टिलाइज़र दूंगी। तो जैसे आज मैंने ये सीवीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र दिया है अपने प्लांट को, तो कितना देना है चलिए पहले मैं ये बता देती हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको बताती हूँ और सारे फर्टिलाइज़र के बारे में। तो मैं एक मग, जैसे अगर मेरा बड़ा प्लांट है, जैसे अब आप देखिए ये जो प्लांट है ये मेरा बारह इंच का प्लांट है, तो इसमें मैंने पूरा एक मग भर के दिया है। चौदह इंच का प्लांट है तो उसमें भी मैं एक मग भर के दूंगी। और ये जो छोटे प्लांट्स हैं, जैसे ये है मेरा आठ इंच का है, तो इसको मैंने थोड़ा हाफ से थोड़ा ज़्यादा लेके दे दिया। तो इसी तरीके से जैसा मतलब मेरे कहने का ये है कि आपको उतना ही पानी देना है जो आपके प्लांट की सॉइल एब्जॉर्ब कर ले, नीचे ना गिरा दे ड्रेनेज होल से, क्योंकि फिर ये हमारा फर्टिलाइज़र, ये नॉर्मल वाटर तो हम नहीं दे रहे हैं ना, तो अगर ये नीचे गिर गया तो क्या होगा कि फिर सारा फर्टिलाइज़र वेस्ट हो जाएगा हमारा। इसके बाद मैं क्या दूंगी दस दिन बाद, तो दस दिन बाद जो फर्टिलाइज़र मैं दूंगी उससे रिलेटेड भी वीडियो मैं जल्दी ही बना के और आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो वो है गोबर की खाद का और सरसों की खली में दो चार चीज़ें और मिला के उसका लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाऊंगी मैं, वो मैं अब मई में अपने प्लांट को दूंगी। फिर दस दिन बाद मैं क्या दूंगी, दस दिन बाद फिर मैं वही जैसे वर्मी कंपोस्ट है और जो बोन मील होता है वर्मी कंपोस्ट, बोन मील, थोड़ा सा फंगिसाइड और उसके बाद अगर आप लोग चाहें तो एप्सम सॉल्ट, ये मिला के और मैं सॉइल में दूँगी इसे, जैसे मैं हमेशा देती हूँ। अगर आप लोगों ने मेरे वीडियोस देखे होंगे तो मैं जिस तरीके से देती हूँ उसी तरीके से मैं इसको दूँगी। तो 10 दिन में एक बार हमें सीवीड एक्सट्रैक्ट देना है, फिर 10 दिन बाद हमें गोबर की और सरसों की खली की लिक्विड फर्टिलाइज़र देना है और फिर 10 दिन बाद हमें अपने सॉइल में vermi compost, bone meal, fungicide और एप्सम सॉल्ट मिला के देना है। उसके बाद अपने प्लांट को नहलाते रहना है। ये काम आपको ज़रूर करना है और डेली करना है, क्योंकि इस समय गर्मी में अगर आप चाहते हैं कि आपके प्लांट्स हरे भरे और फ्रेश रहें तो आपको अपने प्लांट को आपको नहलाना होगा ही होगा। तो देखिए अपने सभी प्लांट्स को मैंने सीवीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र दे दिया है और आज मैं इन्हें नहलाऊंगी नहीं, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि डेली अपने प्लांट्स को नहलाना है, लेकिन आज मैंने फर्टिलाइज़र दिया है, लिक्विड फर्टिलाइज़र, तो अब मैं इनको नहलाऊंगी तो इन पे एक्स्ट्रा वाटर हो जाएगा। तो क्या होगा, तो जितना भी मैंने फर्टिलाइज़र दिया है वो सारा बह जाएगा। तो इसलिए आज के दिन मैं इनको नहीं शावर कराऊंगी। अब मैं इनको नेक्स्ट डे यानी कल जब 24 घंटे बीत जाएंगे, प्लांट ने काफ़ी हद तक सारा फर्टिलाइज़र ले लिया होगा, तब मैं फिर इन लोगों को नहलाऊंगी और अच्छे से मेरा फिर जान लीजिए ये काम कंप्लीट होगा। तो आज का काम मेरा यहाँ ख़त्म हुआ। अब मैं आपको कल का वीडियो दिखाती हूँ जो मैंने अपने प्लांट को शावर कराया था। तो ये देखिए ये दूसरे दिन का वीडियो है और अब ये मेरा फाइनल काम है। तो इससे फिर क्या होगा ना कि अब मुझे सिर्फ फर्टिलाइज़र देना है अपने प्लांट को दस दिन बाद और नहलाना है। बाकी ये जितना भी मैंने तामझाम किया है अब इनकी ज़रूरत नहीं है, एक महीने के लिए तो नहीं है, फिर जून में करेंगे जब नया महीना स्टार्ट होगा। तो सभी प्लांट्स को अच्छे से नहला दीजिए और ये काम डेली करिए। आपके प्लांट्स की लीव कभी बर्न नहीं होगी, आपका प्लांट कभी सूखेगा नहीं और हमेशा फ्रेश बना रहेगा। देखिए आप मेरे प्लांट्स हमेशा फ्रेश और लीव्स उनकी खिली खिली सी लगती हैं। कभी भी आप देखिए कभी मेरे प्लांट की कोई लीव मुरझाई हुई या सूखी हुई या ड्राई नहीं दिखेगी। और अब इसी तरीके से मैंने ये काम कर लिया है और अब मेरा ये महीने का जो इतना बड़ा और लंबा प्रोसेस वाला काम था वो कंप्लीट हो गया है। तो आप लोग भी अगर चाहें तो अपने गार्डन में ये सभी काम कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि एक दिन की मेहनत है और उसके बाद फिर आपको पूरा महीना टेंशन फ्री रहना है। फिर आपको खाली दस दस दिन पे जो खाद फर्टिलाइज़र मैंने बताया है बस वही दीजिए और उसके बाद फिर आपके प्लांट्स एकदम फ्रेश रहेंगे और अच्छे से ग्रो करेंगे। ये देखिए आपको मैं दिखाती हूँ, जरबेरा के प्लांट में भी मैंने शावरिंग की है, लेकिन जरबेरा का जो प्लांट होता है उसको शावरिंग सिर्फ गर्मी के मौसम में ही कराया करिएगा। आप इस वीडियो को देख के ये मत सोचिएगा कि ठंडियों में भी आप जरबेरा प्लांट को इस तरह से नहला सकते हैं, क्योंकि उसमें फंगस का बहुत जल्दी अटैक होता है। तो जरबेरा प्लांट को गर्मियों में भले ही आप शावर कराइए, लेकिन सर्दियों में उसके सॉइल में ही उसको वाटर दीजिएगा, उसको ऐसे ऊपर से कभी भी वाटर मत दीजिएगा। तो देखिए मेरे सारे प्लांट्स अच्छे से नहा चुके हैं, एकदम फ्रेश हो गए हैं और मेरा काम कंप्लीट होता है। तो कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अगर आपको प्लांट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मुझसे कमेंट्स के थ्रू बात कर सकते हैं। मैं आपके सभी क्वेश्चंस का आंसर ज़रूर रिप्लाई करूंगी और मैं कोशिश भी करती हूं कि आप लोगों के जितनी भी क्वेरीज हैं मैं सबको सॉल्व कर सकूं। तो आप यकीन मानिए मुझे बहुत खुशी होती है आप लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।